हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज का वीडियो है बेसिकली एक रिव्यू वीडियो एक कॉलेज का जिसका नाम है DBUU IHM, यानी कि Devbhoomi Uttarakhand University के Hotel Management Course का। Because आजकल बहुत सारे स्टूडेंट्स College reviews के बारे में पूछ रहे हैं, तो मैंने सोचा एक तरफ से रिव्यूज़ वीडियो शुरू करता हूँ। तो आज के वीडियो में मैं रिव्यू तो करूंगा ही, यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर, फैसिलिटीज़, प्लेसमेंट वगैरह इन सब चीज़ों के बारे में तो बताऊंगा ही, साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि क्यों DBUU आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन बन के आ सकता है। सो सबसे पहले एक बेसिक ओवरव्यू इस कॉलेज के बारे में आपको दे देता हूँ। Devbhoomi Uttarakhand University की शुरुआत लगभग सत्रह साल पहले हुई थी और ये कॉलेज सिचुएटेड है आपका देहरादून उत्तराखंड में, जो कि बहुत ही अच्छी लोकेशन है। ओके, तो अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे कौन कौन से Hotel Management के कोर्सेज ऑफर हो जाते हैं। तो Devbhoomi Institute of Hotel Management यानी कि DBIHM, जो कि Nchmct से अप्रूव्ड है, उसके अंडर में जो कोर्सेज रन हो रहे हैं, सबसे पहला कोर्स है आपका BSc in HNHA, जो कि आपका bachelor in hospitality and hotel administration होता है। ये आपकी थ्री इयर्स की Hotel Management degree है। इसके अलावा डिप्लोमा इन फूड प्रोडक्शन भी Nchmct से रन हो रहा है, यानी कि 1.5 ईयर वाला जो आपका डिप्लोमा होता है। Devbhoomi Uttarakhand University के अंडर में जो और अदर कोर्सेज आपके रन हो रहे हैं वो है आपका बैचलर इन Hotel Management, जो कि आपका four years degree, masters in hotel management जो कि आपका टू इयर्स मास्टर्स प्रोग्राम है। उसके अलावा डिप्लोमा कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, like food and beverage service में, housekeeping operations and even front office operations. और यहाँ तक कि 25% स्कॉलरशिप आपको मिल सकती है अगर आप उत्तराखंड के ही स्टूडेंट हैं तो। अब बात कर लेते हैं इसके इंफ्रास्ट्रक्चर और फैसिलिटीज़ के बारे में। तो DBU को अगर आप देखेंगे तो बहुत ही बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर है यहाँ पे, और साथ ही साथ ये काफ़ी बड़ा कॉलेज है, 42 एकर्स में फैला हुआ है। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे Hotel Management की फैसिलिटीज़ की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको सारी स्टेट ऑफ आर्ट लैब्स मिल जाएंगी। लाइक आपको किचन की अलग से लैब मिल जाएगी, आपको फ्रंट ऑफिस के लिए लैब मिल जाएगी, हाउसकीपिंग की हाउसकीपिंग की लैब मिल जाएगी, और साथ ही साथ आपको रेस्टोरेंट मिल जाएगा जहाँ पे आप एफ एन बी सर्विस के प्रैक्टिकल्स कर सकते हो। साथ ही साथ बाकी फैसिलिटीज़ की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको बहुत ही बड़ा ग्राउंड वगैरह सब मिल जाता है। साथ ही साथ आपको ऑडिटोरियम, बोर्ड रूम, इस जैसी बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको यहाँ पे अवेलेबल होती हैं। और हॉस्टल की फैसिलिटी भी आपको कैंपस के अंदर ही मिल जाएगी, तो आपको बाहर भी कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अब बात कर लेते हैं यहाँ की एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के बारे में। तो यहाँ पे आपको रेगुलर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ तो बहुत सारी देखने को मिलेंगी मिलेंगी। साथ ही साथ यहाँ पे Hotel Management से रिलेटेड भी बहुत सारी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती रहती हैं, like chef competition, bakery competition, इस तरीके के बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स वगैरह होते रहते हैं। और साथ ही साथ आपको यहाँ पे कार्विंग वगैरह करने का भी मौका मिलेगा, यानी कि कार्विंग सेशंस वगैरह भी होते हैं। तो ये सब चीज़ें जो आपकी होती हैं वो बेसिकली आपकी स्किल्स को निखारती हैं, क्योंकि अगर आप एक रेगुलर थ्योरी और प्रैक्टिकल करके बस निकल जा रहे हो तो उससे आप उतना कुछ नहीं सीख पाओगे। लेकिन जब आप इस तरीके के शेफ कंपटीशन में पार्ट लोगे या फिर आप बेकरी कंपटीशन में पार्ट लोगे या फिर कार्विंग सेशंस वगैरह देखोगे तो डेफिनेटली आपको वो स्किल्स दिखाने का मौका मिलेगा जो अभी आप सीख रहे हो, जो कि ऑब्वियसली यार as a hotel management student आपको और ज्यादा ग्रोथ देती है। ये तो थी Hotel Management से रिलेटेड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज। बाकी भी बहुत सारी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज होती रहती हैं, लाइक स्पोर्टिंग इवेंट्स वगैरह होते रहते हैं, बहुत सारे आपके फेस्ट वगैरह होते रहते हैं। क्योंकि यार स्टडीज के साथ साथ थोड़ा इंजॉयमेंट भी जरूरी होता है। और इस साल के फेस्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे जावेद अली जैसे बड़े सिंगर को बुलाया गया था, तो आप खुद लगा सकते हो कि यार स्टूडेंट्स ने कितना इंजॉय करा होगा इस साल। और you never know next year कौन सेलिब्रिटी आपको देखने को मिल जाए अगर आप यहाँ पे एडमिशन लेते हो।
अब बात कर लेते हैं यहाँ के सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, इनकी प्लेसमेंट्स। सो यार प्लेसमेंट वाइज अगर आप इस कॉलेज को देखेंगे तो प्लेसमेंट बहुत ही बढ़िया है, मतलब आपके सारे जितने भी टॉप होटल्स है वहाँ पे आपको यहाँ पे प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। इनके बहुत सारे स्टूडेंट्स ऑलरेडी इन टॉप होटल्स में काम कर रहे हैं और इसी तरीके से आपको यहाँ पे टॉप होटल्स में ट्रेनिंग तो करने को मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ आपकी प्लेसमेंट भी फ्यूचर में टॉप होटल्स में यहाँ से हो पाएगी। सो अगर प्लेसमेंट वाइज भी अगर हम इस कॉलेज को देखेंगे तो पहले भी इनकी बहुत अच्छी प्लेसमेंट्स रही हैं, इनके स्टूडेंट्स टॉप होटल्स में जैसे मैंने बताया काम करते हुए आए हैं और आगे फ्यूचर में भी आप यही एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब बात आती है जो मैंने शुरुआत में बोला था कि ये कॉलेज आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन क्यों बन सकता है। तो यार मेरी देखो बहुत सारे स्टूडेंट से बात होती है WhatsApp पे, Instagram पे और बहुत सारी जगह कमेंट पे भी आप कमेंट करते रहते हो कि भैया ये कॉलेज कैसा है, सर ये कॉलेज कैसा है। और मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखा है जो लोग अच्छा कॉलेज नहीं चूज़ कर पाते हैं और कुछ लोग अच्छा कॉलेज चूज़ भी कर लेते हैं तो उनकी कॉलेज की लोकेशन ख़राब होती है। ना वो मान लीजिए आपने एक अच्छा कॉलेज तो चूज़ कर लिया बट उसकी लोकेशन अच्छी नहीं है तो डेफिनेटली आपका वहाँ पे रेगुलरली रहने का मन नहीं करेगा, आप घर वापस जाने की सोचोगे। जब आपके दिमाग में ये चलता रहता है तो डेफिनेटली आप पढ़ाई पे उतने अच्छे से फोकस नहीं कर पाते हो और रेगुलर क्लासेस भी नहीं ले पाते हो। वहीं पे अगर हम बात करें इस कॉलेज की तो DBUU आपका देहरादून में सिचुएटेड है जो कि बहुत ही अच्छी जगह है। सो एक अच्छे कॉलेज का एक अच्छी लोकेशन पे होने का यही फायदा होता है कि वहाँ पे आपका रहने का मन करता है, आपका रेगुलर क्लासेस लेने का मन करता है और डेफिनेटली आपका फिर उससे स्टडीज़ पे भी बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है। सो, ये एक पहला कारण है जिस वजह से DBUU आपके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। सेकंड जो आपका कारण है वो है यहाँ की एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज। नाउ जब आपकी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज होती रहती है रिलेटेड टू Hotel Management तो डेफिनेटली आपको कुछ नया अपनी स्किल्स शो करने का मौका मिलता है। अगर आप रेगुलर मोनोटनस लाइफ में रहोगे, अपना थ्योरी करोगे, प्रैक्टिकल करोगे, कुछ नया नहीं करोगे तो आपको स्किल्स दिखाने का मौका कहाँ मिलेगा। बट यहाँ पे आपको वो स्किल्स दिखाने का मौका मिलता है, आपको शेफ कंपटीशन में पार्ट लेने का मौका मिलेगा, आपको बेकरी कंपटीशन में, इस तरह के बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स में पार्ट लेने का मौका मिलेगा। स्कल्पचर आर्ट या फिर आप इसे कार्विंग भी बोल सकते हैं, तो कार्विंग वगैरह भी होती रहती है, तो उससे आपका क्या होगा, यहाँ पे अपनी स्किल्स को निखारने का मौका मिलता है, जिस वजह से जो आपने थ्योरी और प्रैक्टिकल क्लासेस में सीखा होता है उस चीज़ को आप शो भी कर सकते हो और दिखा सकते हो कि आप कितना अच्छा कर सकते हो और कॉम्पिटिशन में पार्ट ले लेके अपनी स्किल्स को और निखार सकते हो। सो यार ये था DBUU यानी Devbhoomi Uttarakhand University के Hotel Management का रिव्यू। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, बिकॉज आगे भी बहुत सारी वीडियोस आने वाली है, not only review videos but मेरे एक्सपीरियंस से रिलेटेड और भी बहुत डिफरेंट तरीके का स्टफ मैं बनाने वाला हूँ, चाहे वो अब्रॉड प्लेसमेंट्स हो, अब्रॉड जॉब हो, कुछ भी चीज़ हो, सारी चीज़ों से रिलेटेड वीडियो आएगी, तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप मुझे WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं या फिर Instagram पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। Thank you so much, have a nice day, bye.